चीन लगातार भारत में दबिश बढ़ाने की कोशिश कर रहा है लेकिन वो भूल रहा है भारत अब 1962 से आगे निकल गया है भारतिय सेना के पास भले ही 1962 के युद्ध में वायू सेना की ताकत नहीं रही हो लेकिन अब भारतिय वायू सेना की ताकत के आगे कहीं टिकता नजर नहीं आ रहा है चीन भारती वायू सेना के पास पहले से ही इसराइल निर्मित हेरोप किलर ड्रोन्स हैं ये ड्रोन्स क्रूज मिसाइल की तरह दुश्मन के ठिकानों की पहचान करते हैं और फिर आत्मगाती बन कर दुश्मन के ठिकानों और रडारों को विस्फोट कर उड़ा देते हैं इसराइली हेरोन और सर्चर दो को अपग्रेड किया गया है ताकि वो ना केवल दुश्मन के ठेकानों की निगबानी कर सके बलकि कमबाड ड्रोन की तरह हमला भी कर सके चीन के पास भारत के इस हतियार का कोई भी जवाब नहीं है ऐसे में युद्ध की गीदर भबकी देने वाले चीन को इन हतियारों को देखना जरूर चाहिए जो उनकी सेना की हम्मत को पल भर में खत्म कर देगी यूज एक्सप्रस की रिपोर्ट